कैसे एक 5800 करोड़ का ब्रिज फेल हो गया चार महीने में, क्या इसके पीछे स्टोरी है? तो आज हम बात करने वाले हैं Tacoma Narrows Bridge के बारे में। इसकी फुल मैं डिटेल दूंगा, क्या था Tacoma Narrows Bridge, क्यों वो फेल हुआ, क्योंकि 5800 करोड़ काफ़ी ज़्यादा होता है और वो ब्रिज बने हुए चार महीने भी नहीं हुए कि वो कोलैप्स हो गया। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियो है सिविल इंजीनियर्स के लिए, तो ज़रूर इस वीडियो को देखना। उससे पहले please civil engineer Sharma ji channel को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलती रहेंगी। तो स्टार्ट करते हैं Tacoma Narrows Bridge के बारे में। कोई भी ब्रिज हम डिज़ाइन या कंस्ट्रक्ट करते हैं तो उसको क्यों इम्पोर्टेंट होता है कि उसकी सब चीज़ें चेक करके हम ब्रिज को बनाएं। अगर हम लोड्स की बात करें, विंड लोड हो गया, स्नो लोड हो गया, अर्थक्वेक, लाइव लोड हो गया, सब चीज़ें देख के ही ब्रिज को डिज़ाइन किया जाता है। कैसे एक एक डिज़ाइन की गलती से 5800 करोड़ पानी में चला गया, तो क्या हुआ, क्यों ऐसा हुआ, तो उसी चीज़ पे आज की हमारी वीडियो है। तो सबसे पहले मैं Tacoma Narrows Bridge के बारे में आपको बता देता हूँ। हम टैकोमा ब्रिज से बोलेंगे। देखो, इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था नवंबर 1983 में और ये ब्रिज ओपन हुआ था 1 जुलाई 1940 में, मतलब दो साल में इसका काम कंप्लीट हो गया। और उस टाइम ये वर्ल्ड का थर्ड लॉन्गेस्ट सस्पेंशन ब्रिज था। तो ये एक सस्पेंशन ब्रिज है। अभी हम बात करते हैं सस्पेंशन ब्रिज ही क्यों चुना गया इसको, क्योंकि कोई भी हम प्रोजेक्ट, कोई भी ब्रिज बनाने जाते हैं तो हम काफ़ी चीज़ें इसमें देखते हैं कि वो इकोनॉमिक हो, मोस्ट एफिशिएंट हो, इसीलिए सस्पेंशन ब्रिज को चुना जाता है। क्योंकि सस्पेंशन ब्रिज एक ऐसा ब्रिज है जो काफ़ी सस्ता भी पड़ता है, इकोनॉमिक पड़ता है और मोस्ट एफिशिएंट भी अभी इस टाइम उसको माना जाता है। लेकिन उस समय डिज़ाइन में कुछ गलती की गई, उस वजह से वो फेल हुआ। तो अगर हम बात करें तो जो ब्रिज, जो सस्पेंशन ब्रिज था उसमें एक डेक था, चार टॉवर थे और दो मेन केबल होती है जैसे हमारी सस्पेंशन ब्रिज में होती है, और कुछ हैंगर्स थे, हंड्रेड टू हंड्रेड हैंगर्स थे, जिसपे दो जो केबल होती हैं उनके थ्रू नीचे जो डेक को पकड़ा जाता है, वो होता है सस्पेंशन ब्रिज। और जो इसकी लेंथ थी उस समय वो थी 2800 फीट और उसकी विड्थ थी 39 फीट। मतलब एक अच्छा ब्रिज था, failure होने के चांसेस नहीं थे, लेकिन failure हुआ। वो अपनी ओपनिंग के चार मंथ बाद ही failure हो गया, मतलब 4 नवंबर 1940 में वो failure हुआ। मॉर्निंग में उसका failure स्टार्ट हुआ और दो से तीन घंटे में वो पूरा Bridge collapse हो गया। तो इसके पीछे का रीज़न क्या था, तो रीज़न की हम बात करें, इसके लिए आपको समझना पड़ेगा एक जो होता है हमारा एरो इलास्टिक इफेक्ट। इसको मैं सिंपल भाषा में आपको समझाता हूँ, आपको एक डायग्राम बना के दिखाता हूँ हुआ क्या। देखो, सबसे पहले अगर सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको बताऊं, ये failure जो हुआ वो विंड लोड की वजह से ये failure हुआ है, मेन विंड की वजह से ये failure हुआ है। और जब ये failure हुआ उस समय जो विंड चल रही थी 18 मीटर पर सेकंड के हिसाब से चल रही थी, वो ज़्यादा विंड नहीं है। मतलब अभी मोस्टली काफ़ी ऐसे ब्रिज हैं जो 20, 30, 40 मीटर पर सेकंड के हिसाब से विंड झेलते हैं, लेकिन वहाँ एक डिज़ाइन में गलती थी। डिज़ाइन में क्या गलती थी, जो बीम डिज़ाइन किया था, जो अब के बीम होते हैं उसमें नीचे ट्रस होती है, ऊपर डेक के ऊपर हमारी वो आती पेमेंट, लेकिन वहाँ डायरेक्ट ऐसे डेक के ऊपर पेमेंट थी, मतलब थोड़ा चेंजेस थे उस ब्रिज में। और जब जो अगर हम उसको सिंपल भाषा में और समझे तो आई बीम आपने देखा होगा, आई सेक्शन आपने देखा होगा जहाँ आई जैसे होता है, तो वो शेप थी उस ब्रिज की। उसके कारण हुआ क्या, सबसे पहले जो failure स्टार्ट हुआ वो मॉर्निंग में नौ बजे स्टार्ट हुआ, जब विंड की स्पीड हुई 18 मीटर पर सेकंड के हिसाब से। तो उस समय उसमें एक वर्टिकल वाइब्रेशन स्टार्ट हुई। आप पिक में देखो कैसे आपको दिख रहा होगा, 18 मीटर पर सेकंड के हिसाब से वर्टिकल वाइब्रेशन स्टार्ट हुई, जिससे क्या हुआ वो ब्रिज ऊपर नीचे होने लग पड़ा। और उसी के दो घंटे बाद नीचे उसके क्या हुआ, टॉर्जनल वाइब्रेशन स्टार्ट हो गई। मतलब एक टॉर्जनल फ्लटर होता है, एक जैसे हम किसी चीज़ को मोड़ते हैं, अगर आपने शिप देखी होगी, अगर पानी में खड़ी होगी तो वो कैसे मतलब ऐसे शिवर कर रही होती है, घूम रही होती है, तो वही चीज़ एक टॉर्जनल इफेक्ट होने लगा। जैसे आप ब्रिज की एक जो फोटो में भी आप देख रहे हो, मैंने जो ड्रॉ किया है वो ऐसे घूमने लगा। उससे क्या हुआ, जो टॉर्जनल फ्लटर से जो सस्पेंशन केबल्स थी उसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस आया, और जैसे वो ज़्यादा स्ट्रेस आया, स्पान हमारा काफ़ी ज़्यादा लंबा था, अट्ठाईस सौ फीट स्पान था उसका, तो वो वहाँ बीच से failure उसका स्टार्ट होने लगा और पूरा ब्रिज कुछ ही मिनटों में नीचे गिर गया। तो मेन काज क्या रहा यहाँ, विंड लोड था, और मेन failure के काज क्या बना, डिज़ाइन। डिज़ाइन उसका अच्छा नहीं था, उसकी वजह से ये failure इतना बड़ा हुआ। लेकिन इसमें कुछ जान हानि का कोई खतरा नहीं हुआ, बस एक जैसे आप डेक पे देख रहे हो एक गाड़ी खड़ी थी, कुछ लोग थे लेकिन वो निकल चुके थे, इसमें कोई किसी की डेथ नहीं हुई। लेकिन इसमें से काफ़ी ज़्यादा खर्चा ₹5800 Crore पानी में एकदम से बह गया चार महीनों में। और किसकी गलती की वजह से, एक डिज़ाइन की गलती की वजह से इतना बड़ा हादसा हो गया। लेकिन उस चीज़ से काफ़ी चीज़ें सीखी हैं। लेकिन अभी जो सस्पेंशन ब्रिज है उनके काफ़ी अच्छे डिज़ाइन है, काफ़ी अच्छे विंड लोड वो काउंटर कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बनाने का मेरा एक ही महत्व था, आपको मैं हम गाइड कर सकें कि क्यों इम्पोर्टेंट होता है हर एक चीज़ को बारीकी से डिज़ाइन करना। एक सिविल इंजीनियर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ये, एक आर्किटेक्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और एक छोटी सी गलती भी देखो कितना बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है, ₹5800 Crore रुपया पानी में चला गया। तो I hope आपको वीडियो पसंद ही होगी, आपको समझ आई होगी कि क्या चीज़ें थी, क्यों ये failure हुआ। तीन चीज़ों से हमें इससे निकलता है, एक विंड लोड हमें पता चला, विंड लोड से failure हुआ। हमें पता चला कि टॉर्जनल फोर्स क्या है, क्या वो कर सकती है, कितना वो इफेक्ट डाल सकती है। और मोस्ट और इकोनॉमिक जो ब्रिज रहता है वो एक सस्पेंशन ब्रिज होता है। और एरो इलास्टिक इफेक्ट एक काफ़ी अच्छा टॉपिक बना, उसके बाद वो काफ़ी बुक्स में भी गया, काफ़ी लोगों ने उसके बारे में पढ़ा, सीखा। तो यही था आज का हमारा वीडियो। I hope आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना जो भी आपको पार्ट पसंद आया होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, ऐसे वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे। Thank you guys.